तो दोस्तों, आप लोगों ने मेरे एक वीडियो में देखा होगा कि मैंने इस तरीके की बम के डिज़ाइन का एक पावर बैंक बनाया था, जिसकी मदद से मोबाइल को चार्ज कर सकते थे। अभी फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हो कि मैंने इस पावर बैंक को किस तरीके से बनाया तो मैं इस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ पर जाके देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसका काम बम की तरह फटना नहीं था, ये सिर्फ बम की आकृति वाली एक पावर बैंक थी, जिसकी मदद से आप मोबाइल को चार्ज कर सकते थे और इसे भी आप चार्ज कर सकते थे। लेकिन फ्रेंड्स, ये बम की तरह फटता नहीं था और इसमें मोबाइल का कोई ऐसा रोल नहीं था जिसकी वजह से आप बम बजा सको। लेकिन फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो मैंने बनाया है, इस इस वीडियो में मैंने एक ऐसी चीज़ बनाई है जिसकी मदद से आप मोबाइल की मदद से कोई भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण चला सकते हो या फिर जो दिवाली वाला जो पटाखा होता है उसे आप बजा सकते हो। आप चाहो तो मोबाइल में टाइमर सेट करके बजाओ, या फिर आप जब मोबाइल पे कॉल करोगे या फिर मिस कॉल करोगे तो फिर भी तो भी वो मशीन जो हमारा काम करेगा और जो दिवाली वाला पटाखा होता है वो बच जाएगा, या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण आप उससे चलाओगे तो आप उसे चला सकते हो। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स हम इसी चीज़ को बनाने वाले हैं। तो चले दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं फटाक से और देखते हैं इस चीज़ को हम किस तरीके से बनाते हैं। तो चले फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसको बनाने के लिए यहाँ पर हम एक बी सी पाँच सौ सैंतालीस एक ट्रांजिस्टर ले लेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमने 5 वोल्ट का एक रिले लिया है और एक यहाँ पे मैंने ऑन ऑफ स्विच लिया है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे हम रिले को ले लेंगे और इसके नीचे के साइड में देख रहे हो जो लेफ्ट हैंड वाला पिन है, लेफ्ट, लेफ्ट हैंड वाला और जो बीच वाला है, इन दोनों को हमको आपस में कनेक्ट कर देना है। तो इसको हम क्या करेंगे, आपस में कनेक्ट कर देंगे। और कनेक्ट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो डायोड होता है, इसकी जो वायर होती है, इसके वायर से मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स इससे आसानी से बहुत ही जल्द कनेक्ट हो जाएगा। तो चलो अभी यहाँ पे मैं इसके वायर से इसे कनेक्ट कर ले रहा हूँ। अभी जो हमारा डायोड है उसे हम काट करके हटा देंगे क्योंकि उस डायोड को हमको यूज़ में नहीं लेना है। तो दोस्तों अभी यहाँ पर मैं इसे काट करके हटा दे रहा हूँ। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लेफ़्ट साइड वाला जो पिन है वो और बीच वाला को हमने आपस में इस तरीके से कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर हम बी सी पाँच सौ सैंतालीस एक ट्रांजिस्टर लेंगे और इसको हमें, इसके लेग को हमें इस तरीके से मोड़ देना है। और उसके बाद फ्रेंड्स जो अट्ठारह छः सौ पचास जो लैपटॉप वाली जो बैटरी होती है उसको हमको ले लेना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसके एक साइड में मैंने तीन वायर कनेक्ट कर दिए इस तरीके से, दो ब्लू और एक ब्लैक। और दूसरे साइड में यहाँ पे मैंने दो वायर कनेक्ट किए हैं, एक रेड वायर है और एक येलो वायर है। तो जो ब्लू वाली और येलो वाली वायर है वो थोड़ी मोटी वायर है क्योंकि उसे हम यूज़ में लेंगे, और जो ब्लैक और रेड वायर है वो पतली वायर है क्योंकि हमको उसको चार्जिंग के लिए काम में लेना है। तो इसलिए यहाँ पे इस तरीके से हमने वायर को बैटरी में कनेक्ट किया है। अब दोस्तों यहाँ पे छोटी सी हम डिब्बी ले लेंगे और डिब्बे के साइड में हम यहाँ पर बैटरी को इस तरीके से जो है कि ग्लूगन की मदद से हमने चिपका दिया है। अब यहाँ पर हम जो हमने लिया था रिले उसको हम इस तरीके से डिब्बे के साइड में यहाँ पर ग्लूगन की मदद से इसे हम चिपका देंगे। अब दोस्तों जो चार्जिंग मॉड्यूल होता है उसको हम ले लेंगे। तो दोस्तों ये इसी बैटरी का चार्जिंग मॉड्यूल है, आप सभी को तो खैर पता ही होगा, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन भी आप लोग को मिल जाएगा।
तो इसकी जो ब्लैक वायर है बैटरी वाली जो ब्लैक वायर है, इसको हम इसके माइनस पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे और जो रेड वाली वायर है उसको हम इसके प्लस वाले प्लस वाले साइड में कनेक्ट कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों हमें इसे कनेक्ट कर लेना है। और अब फ्रेंड्स जो इसकी वायर है जो बिखरे हुए उसको मैं थोड़ा अच्छे से फिट कर ले रहा हूँ उसमें। अब फ्रेंड जो इसके बैटरी के जो प्लस साइड में आप देख रहे हो, जो ये येलो वाली जो वायर कनेक्ट है, इसको हम रिले के बीच वाले में कनेक्ट कर देंगे। तो चलो अभी यहाँ पर इसे भी मैं कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो बैटरी का जो प्लस वाला साइड है उसमें हमने रेड और येलो वायर कनेक्ट की है और जो माइनस वाला साइड है उसमें मैंने ब्लैक कलर की वायर और ब्लू कलर की दो वायर कनेक्ट की है। तो इस तरीके से प्लस वाले में जो येलो वाली वायर है उसको हमने रिले के बीच वाले में कनेक्ट कर दिया, बीच वाले पिन में कनेक्ट कर दिया है। अब फ्रेंड जो बी सी पाँच सौ सैंतालीस है इसकी इस साइड वाली लेफ्ट साइड वाली वायर को हम रिले के राइट साइड वाले जो कनेक्टर है हमारा उससे कनेक्ट कर देंगे। और उसके बाद जो बैटरी का ये वाला जो आप वायर देख रहे हो ब्लू वाला वायर, तो इसकी एक वायर को हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो अलग से मैंने एक वायर लिया हुआ है जो कि मैंने डिब्बे में अभी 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 इसे लगाया है। तो एक ब्लैक कलर की वायर है और एक रेड कलर की वायर है। तो एक, एक ब्लैक कलर वाली वायर को हम इस ब्लू कलर वाली वायर में इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। और उसके बाद जो बी सी पाँच सौ सैंतालीस की जो राइट वाली वायर है, इस राइट वाले में हम इसको यहाँ पे इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। तो इन दोनों को हमें यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। अब दोस्तों अगर आप लोग को इस, इसका जो है कि सर्किट डायग्राम अगर आप लोग को नहीं समझ में आ रहा होगा तो मैं वीडियो के लास्ट में इसका सर्किट डायग्राम भी आप लोग को दे दूंगा, आप वहाँ पे जाके आसानी से इसे समझ सकते हो। अब फ्रेंड जो इसकी जो रेड वाली वायर है उसको हम बी सी पाँच सौ सैंतालीस ट्रांजिस्टर के बीच वाले पॉइंट में हम कनेक्ट कर देंगे। तो इसको बीच वाले लेग में हमने यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों हमने इसे कनेक्ट कर दिया है। अब जो इसकी एक्स्ट्रा लेग है उसे हम काट करके हटा देंगे क्योंकि उसका कोई काम नहीं है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ हमारा कनेक्शन हो गया है। अब फ्रेंड जो बैटरी में हमने ब्लू वाली जो एक और वायर थी इसे मैंने थोड़ा लंबा रखा है पहले से ही, ताकि इससे बॉक्स में से इस तरीके से मैं बाहर निकाल सकूँ। तो बॉक्स के पहले ही फ्रेंड्स यहाँ पे हमने एक पहले से ही एक होल कर दिया है, वहाँ से मैंने ब्लू कलर की वायर बाहर निकाल दी है जो बैटरी से कनेक्टेड थी। अब दोस्तों यहाँ पर हम एक रेड वायर और लेंगे। तो ये भी फ्रेंड्स मोटी वाली वायर है, तो इसको हम होल में इस तरीके से निकाल करके जो रिले है उसका जो आगे वाले साइड में जो लेफ्ट वाला जो पॉइंट होता है, जो लेफ्ट वाली पिन है, तो उससे हम कनेक्ट कर देंगे। तो रिले के आगे दो दो पॉइंट होती है और पीछे के साइड में तीन पॉइंट होती है। तो आगे वाले में जो लेफ्ट वाला जो पिन होगा उससे हम कनेक्ट कर देंगे रेड वाली वायर को। तो ये दोस्तों हमारा कनेक्शन हो चुका है। और दोस्तों लास्ट में मैं आप लोग का इसका जो है कि सर्किट डायग्राम भी मैं आप लोग को इसका दे दूंगा, वहाँ पे जाके देख सकते हो। अब फ्रेंड्स यहाँ पे दो इस तरीके के मैंने पिन ले लिया है और इन दोनों को हमें इन दोनों वायर्स में कनेक्ट कर देना है। तो रेड वाले को मैं रेड वाले में कनेक्ट करूंगा और जो ब्लैक वाला है उसको मैं ब्लू वाले में कनेक्ट करूंगा।
तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो रेड वाले को इस तरीके से हमने कनेक्ट कर दिया है। अब ब्लैक वाला जो है उसे हमें ब्लू वाले में इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इससे इसलिए लगा रहा हूँ ताकि इसमें हम कोई भी कनेक्शन आसानी से कर सकते हैं, बस हमें उसमें क्लिप की तरफ फंसा देना है और कनेक्शन हमारा हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे हमने क्लिप वाला सिस्टम यहाँ पे आगे लगाया हुआ है। अब फ्रेंड्स इसको पीछे के साइड में भी हमने इस तरीके से क्लिप लगा लिया है। तो अभी दोस्तों हमको क्या करना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अंदर के साइड से भी मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ, कुछ इस तरीके से हमारा कनेक्शन है। अब दोस्तों यहाँ पे जो हमने चार्जिंग जैक लगाया था तो इसको चार्ज करने के लिए यहाँ पे हमने जगह नहीं दिया हुआ है। तो अभी यहाँ पे मैं थोड़ा जगह बना ले रहा हूँ ताकि चार्जिंग जैक को मैं इसके अंदर डाल सकूँ और ये इस बैटरी को मैं चार्ज कर सकूँ। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसमें हमने जगह बना लिया है जिससे कि हम चार्जिंग जैक को अंदर डाल करके बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स जो इस साइड में जो दो पतले पतले वायर थे उस वायर को हमने कट करके यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने दो नट बोल्ट लगा दिए और उसमें मैंने कनेक्शन दे दिया है। तो फ्रेंड्स ऐसा मैंने इसलिए किया है क्योंकि वो जो दो साइड, जो दूसरे साइड में जो पतली पतली वायर थी वो देखने में अच्छी नहीं लग रही थी और मैं कोई भी चीज़ बनाता हूँ तो फ्रेंड्स मैं उसके लुक का थोड़ा ध्यान रखता हूँ, वो देखने में अच्छी लगे, वो फालतू चीज़ बेकार सी चीज़ ना लगे। तो अभी उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे इसलिए मैंने उधर की वायर को हटा करके इस तरीके से यहाँ पे मैंने नट बोल्ट वाला सिस्टम बना दिया है। और नीचे मैंने जो रेड वाली वायर थी उसमें प्लस और जो ब्लैक वाली वायर थी वहाँ पे मैंने माइनस लिख दिया है, क्योंकि इसका प्लस और माइनस पता होना ज़रूरी है, तभी ये जो है सिस्टम हमारा वर्क करेगा। तो कुछ इस तरीके से आगे भी हमने नट लगा दिया है ताकि हम इसमें वायर कनेक्ट कर सकें। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को इसे एक बार चार्ज करके दिखा दे रहा हूँ कि इसको इस तरीके से चार्ज होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने चार्जिंग जैक को कनेक्ट किया, यहाँ पे रेड लाइट जल गई। तो अगर ये चीज़ हमारा वर्क नहीं करता तो वहाँ पे ब्लू लाइट जलती। तो ये हमारा बैटरी चार्ज कर रहा है इसलिए रेड लाइट जली, यहाँ की इसका मतलब कनेक्शन हमारा सही है। अब दोस्तों यहाँ पर हम एक मोबाइल ले लेंगे और मोबाइल के अंदर की जो कीपैड वाली लाइट होती है उसमें हमें दो वायर कनेक्ट कर देने हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये जो कीपैड जो इसके अंदर जो लाइट लगी होती है इसके हमें दो वायर कनेक्ट करना है। तो इसके लिए आप मोबाइल को ओपन भी कर सकते हो, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मोबाइल ओपन करने की जरूरत नहीं। आप पीछे की साइड में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ज़्यादातर मोबाइल में ये इस तरीके की जो लाइट लगी होती है ये ऊपर से ही दिख जाएगी आपको, और किसी किसी मोबाइल में नहीं होगा तो आपको मोबाइल को ओपन करना होगा। वैसे ज़्यादातर मोबाइल में ये कीपैड वाली जो मोबाइल होती है उसमें आपको जो इसकी जो एलईडी लाइट होती है वो ऊपर से ही लगी हुई दिख जाएगी। तो यहाँ पर ऊपर से हम इसमें कनेक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने तांबे वाली वायर ले लिया है, पतली वाली। तो इसका कनेक्शन करना फ्रेंड्स बहुत आसान होता है, इसलिए यहाँ पे मैंने इस तरीके की वायर ली है। अब दोस्तों जो मोबाइल वाला जो सोल्डर आयरन होता है, जो पतले पिन वाला, उसकी मदद से यहाँ पे मैं इससे प्लस और माइनस दोनों सिरों में मैं कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने तांबे वाली वायर को इस तरीके से कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों इस मोबाइल में हमको एक सिम लगा देना है और वापस हम उस बैटरी को लगा देंगे और ये मोबाइल वाला काम हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमने एक सिम लगा दिया है जो कि ऑन सिम है, इस पर हम कॉल भी कर सकते हैं।
अब यहाँ पे दोस्तों हमको बैटरी लगा देना है और बैटरी को लगा देने के बाद इस मोबाइल के ढक्कन को हम बंद कर देंगे और ये चीज़ हमारा बन के कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों ये जो मोबाइल की आप लोग कीपैड देख रहे हो, इसको हम मतलब मोबाइल को हम ऑन कर लेंगे और जो इसकी कीपैड वाली जो लाइट वाली जो सेटिंग है उसकी टाइमिंग को हम सबसे कम रखेंगे। जो भी सबसे कम रख होगा पाँच सेकंड या फिर दस सेकंड, तो मेरे में सबसे कम टाइमिंग दस सेकंड की है। तो 10 सेकंड की यहाँ पे मैं टाइमिंग रख रहा हूँ, यानी कि जब मैं मोबाइल पे कोई भी वर्क नहीं करूँगा तो 10 सेकंड बाद अपने आप जो कीपैड की लाइट बंद हो जाएगी और हमको मोबाइल को साइलेंट मोड में रख देना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो हमने दो वायर निकाले हैं मोबाइल में से, इसमें से आपको प्लस और माइनस वायर को ध्यान में रख करके जो आपका प्लस वाला है उसको जो डिब्बे का जो हमने प्लस वाला पॉइंट बनाया है उसमें प्लस वाले को कनेक्ट कर देंगे और जो मोबाइल के साइड से जो माइनस वाला जो वायर निकला है उसे हम डिब्बे के माइनस वाले से हम कनेक्ट कर देंगे। तो इसको आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है, तभी ये वर्क करेगा। और अगर आप उल्टा कनेक्शन कर दोगे तो ये वर्क नहीं करेगा। इसीलिए फ्रेंड्स अगर आप गलती से उल्टा कनेक्शन कर दोगे तो कोई बात नहीं है, बस आपको कनेक्शन को उलट देना तो ये हमारा वर्क सिस्टम करने लगेगा। तो इस तरीके से हमने प्लस में प्लस और माइनस में माइनस को कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों इस मोबाइल को हम इस डब्बे के साथ टेप से इसे अटैच कर देंगे, आ, तो जिससे कि हमको आगे वर्क करने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे हमने इसको टेप से अटैच कर दिया। अब दोस्तों जानबूझ के मैंने इस मशीन को छोटा बनाया ताकि इस मशीन को हम आसानी से कहीं भी ले जा ले आ सके, ये मशीन हमारे पॉकेट में भी हट जाए। तो दोस्तों ये मशीन हमारा बन के कंप्लीट हो चुका है। अब इसके वर्क कैसा है, वर्क कैसे करता है, मैं उसे भी आप लोगों को बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे मैंने छोटा सा एक नाइक्रोम वायर ले लिया है और इसको आगे से पिन से मैं इस तरीके से कनेक्ट कर दे रहा हूँ। अब जैसे ही मैं मोबाइल के बटन को दबाऊंगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो नाइक्रोम वायर की जो वायर है ये इस तरीके से जल जाएगी। तो ये जल उठी है और 10 सेकंड बाद ये अपने आप ये सिस्टम बंद हो जाएगा। जैसे ही की कीपैड की जो लाइट बंद होगी तो ये सिस्टम भी हमारा बंद हो जाएगा। तो ये दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये सिस्टम हमारा कुछ इस तरीके से काम करता है। आप चाहो तो आप इसमें टाइमर भी सेट कर सकते हो, उससे भी चला सकते हो, या फिर आप इस पर कॉल करके भी चला सकते हो। तो अभी दोस्तों यहाँ पे मैं इसे कॉल करके आप लोग दिखा दे रहा हूँ। जब भी मैं इस पर कॉल करूँगा तो जो नाइक्रोम वायर है हमारी वो जल उठेगी। और यहाँ पे मैं दोस्तों मैंने सिर्फ मिस कॉल किया है, मैंने कॉल को करके कॉल को तुरंत कट कर दिया है और 10 सेकंड बाद ये सिस्टम हमारा अपने आप बंद हो जाएगा और जो नाइक्रोम वायर है हमारी ये भी जलना बंद हो जाएगी, जिससे कि बैटरी का खपत हमारा रुक जाएगा। तो अभी दोस्तों यहाँ पे मैं एक माचिस की तीली भी ले लिया हूँ, इसकी मदद से मैं आप लोग जला के दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने जैसे ही मोबाइल पे मिस कॉल किया है ये आप लोग की नाइक्रोम वायर जल उठी है और 10 सेकंड में ये नाइक्रोम वायर अपने आप ही बंद हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पे हमने सिस्टम बनाया है। जैसे ही कीपैड की लाइट बंद होगी नाइक्रोम वायर भी अपने आप बुझ जाएगी और ये सिस्टम हमारा अपने आप ही बंद हो जाएगा। आपको इसे मैनुअल बंद करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी दोस्तों इसमें हम पटाखे को कनेक्ट करेंगे। तो पटाखे को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा लंबा वायर यहाँ पे कनेक्ट कर दे रहा हूँ नाइक्रोम वायर में, ताकि पटाखे के ज़्यादा नज़दीक न रहे हमारा सिस्टम, ताकि जब भी हमारा पटाखा बजे तो हमारे सिस्टम को नुकसान न पहुँचे। अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने यहाँ पे नाइक्रोम वायर को थोड़ा लंबा जानबूझ करके लिया है।
क्योंकि इससे फ्रेंड्स बैटरी की जो खपत होगी वो कम होगी और ये लगभग इतना, अगर हम इसे खोल दें नाइक्रोम वायर को तो लगभग इतना लंबा हो जाएगा। तो ये राउंड राउंड लपेटा हुआ इसलिए छोटा दिख रहा है। तो फ्रेंड्स मैंने इसे लंबा इसलिए रखा है ताकि बैटरी की खपत कम हो और नाइक्रोम वायर भी हमारा जल के जल्दी से ख़राब ना हो जाए, इसलिए यहाँ पे मैंने इसे नाइक्रोम वायर को लंबा रखा है और यहाँ पे मैंने लंबा सा वायर कनेक्ट कर दिया है ताकि ये बम से थोड़ा दूर रहे। अब दोस्तों इसकी पिन को हम यहाँ पे इस तरीके से कनेक्ट यहाँ पे इस तरीके से फंसा देंगे ताकि जो दोनों पिन है ये आपस में सटे ना, क्योंकि सटेंगे सटेंगे तो दोनों दोनों फ्रेंड्स शॉर्ट सर्किट होगा, जिससे कि हमारा जो सिस्टम वो ख़राब हो सकता है। इसीलिए यहाँ पे इसे मैंने दूर में इस तरीके से फंसा दिया ताकि दोनों आपस में सिस्टम जो वायर है वो दोनों आपस में सटे ना। अब दोस्तों ये हमारा बन के कंप्लीट हो चुका है। अब लास्ट बार आप लोग इसका एक सर्किट डायग्राम देख लो, जिससे कि आप लोग को ये आसानी से समझ में आ जाए कि इसका कनेक्शन किस तरीके से करना है। और मैं वीडियो के लास्ट में भी इस सर्किट डायग्राम को दिखा दूंगा आप लोग के, जिससे कि आप लोग को समझ में आएगा और आसानी से आप कनेक्शन कर सकते हो। अब फ्रेंड जो, जो, जो इसकी जो नाइक्रोम वायर है इसमें यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने छोटा सा मिर्ची बम कनेक्ट कर दिया है। आप चाहो तो रॉकेट भी कनेक्ट कर सकते हो या फिर कोई दूसरी चीज़ जैसे कि मोटर हुआ, बैटरी से चलने वाली कोई भी चीज़ आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो तो वो चीज़ वर्क करेगी। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इस तरीके से मिर्ची बम को ले लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं मोबाइल को यहाँ पर रख दे रहा हूँ, इससे कनेक्ट कर दिया है मैंने मिर्ची बम को। अब जैसे ही मैं इस मोबाइल पे मिस कॉल करूँगा ये बम जो है हमारा बच जाएगा। तो चलिए हम इसे ट्राई करके देखते हैं ये क्या होता है, बचता है या फिर नहीं बचता। तो दोस्तों जैसा कि अभी आप लोगों ने देखा मैंने इस पर मिस कॉल किया और ये जो बम हमारा बच बच गया और 10 सेकंड में इसका कनेक्शन अपने आप बंद हो जाएगा और जो हमारा बैटरी का जो खपत है वो अपने आप रुक जाएगा और ये सिस्टम अपने आप बंद हो जाएगी और हमारा नाइक्रो वायर भी सेफ रहेगा, ये जलेगा नहीं। और जैसा कि अभी भी आप लोग देख सकते हो ये सिस्टम हमारा काम कर रहा है, तो यानी कि बम की वजह से ये हमारा ख़राब नहीं हुआ है, ये इतनी जल्दी ख़राब भी नहीं होगा क्योंकि नाइक्रो वायर बहुत मजबूत होती है। तो कुछ इस तरीके से हमारा सिस्टम काम कर रहा है। आप चाहो तो इसे टाइमर सेट करके भी आप अपना काम कर सकते हो। आप चाहो तो इसमें कोई भी कनेक्शन कर सकते हो, चाहे बम हुआ या फिर रॉकेट हुआ या फिर मोटर हुआ या फिर बल्ब हुआ, कोई भी कनेक्शन आप इसमें कर सकते हो और इसे चला सकते हो। तो दोस्तों I hope कि आप लोग को हमारा ये वाला जुगाड़ जरूर से अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।